नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, बिना मोबाइल नंबर लिंक के, Bina Aadhar OTP Ke Aadhar card में नाम, address, date of birth, gender, photo, mobile number, email ID, अगर ये सारा चीज को अपडेट करना चाहते हैं और आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो फिर आप किस प्रकार से अपडेट कर सकते हैं, तो उसके लिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। इस वीडियो में हम बहुत ही आसान तरीका से बतलाने वाले हैं जो बहुत ही कम समय में आपके आधार कार्ड में अपडेट हो जाएगा। तो इसका क्या प्रोसेस है, क्या करना होगा, सब कुछ इस वीडियो में कंप्लीट बतलाने वाले हैं। इस, इस वीडियो को लास्ट तक देखना होगा, तब जाकर आपको समझ में आने वाला है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों उसके लिए सबसे पहले UIDAI के ऑफिशियल पेज पे इस प्रकार से चले आना है और इस पेज पे कैसे आना है उसके लिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। अगर वीडियो को कंप्लीट नहीं देखते हैं तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा कि इस पेज पे आना है तो कैसे आना है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है आधार अपडेट, इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट रहने देना है और यहाँ पे अपना कोई भी मोबाइल नंबर को टाइप कर देना है जो आपके पास मोबाइल नंबर हो और चालू हो। तो यहाँ पे किसी भी मोबाइल नंबर को टाइप कर लेना। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा कोड दिख जाता है, कैप्चा कोड को यहाँ पे टाइप करना, जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस बॉक्स में ओटीपी को फिलअप करना है, वेरीफाई ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगला पेज इस प्रकार से ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे रेसिडेंट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट रहने देना है। यहाँ पे अपना आधार नंबर को टाइप करना है, आधार कार्ड पे जो भी आपका नाम होगा यहाँ पे नाम को टाइप कर देना है। यहाँ पे डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट रहने देना है। उसके बाद नीचे चले आना है, यहाँ पे स्टेट का नाम को सिलेक्ट करना है, सिटी का नाम को सिलेक्ट करना है, आधार सेवा केंद्र के नाम को सिलेक्ट करना है, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना होगा कि आप आधार कार्ड में क्या अपडेट करना चाहते हैं, तो यहाँ से सबसे पहले सिलेक्ट करना होगा। अगर आप आधार कार्ड में नेम को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे दिख जाता है नेम के एक बॉक्स, इस बॉक्स पे टिक आउट करना है। अगर आधार कार्ड में जेंडर को अपडेट करने वाले हैं तो जेंडर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। और मोबाइल नंबर को लिंक करना चाहते हैं या फिर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे दिख जाता है मोबाइल नंबर और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है बॉक्स, इस बॉक्स पे टिक आउट कर देना है। टिक आउट करने के बाद यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है टोटल कितना आपको जो है कि पेमेंट करना होगा। तो दोस्तों अगर आप जो है कि नाम, gender, mobile number, email ID, address, date of birth, अगर ये सारा चीज अगर एक साथ आप अपडेट करते हैं तो आपको मात्र जो है कि पचास रुपया देना है। पचास रुपए से आपको ज्यादा देने की जरूरत नहीं है। अगर आप बायोमेट्रिक फोटो इस चीज को अगर आप अपडेट करते हैं तो फिर उसके लिए आपको जो है कि सौ रुपया देना होगा और इसका तो यहाँ पे आपको टोटल कितना देना होगा, सौ रुपया, यानी सौ रुपया में जो कि सब कुछ आप जो है कि एक साथ अपडेट करवा सकते हैं। तो जो भी आप अपडेट करना चाहते हैं उस वाले ऑप्शन को यहां से आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहां से हम किसी एक ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं।
तो यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन को हम सिलेक्ट किए हैं, नेम को और मोबाइल नंबर को। तो यहाँ पे देखिए नेम को टिक आउट किए हैं। तो सबसे पहले जो आप आधार कार्ड में नाम रखना चाहते हैं उस नाम को यहाँ पे सबसे पहले टाइप कर लेना है। और जो मोबाइल नंबर से आप लॉगिन हुए हैं और यही मोबाइल नंबर को आधार कार्ड के साथ लिंक करना चाहते हैं तो आपको इसको छोड़ देना है। अगर आप दूसरा मोबाइल नंबर को लिंक करना चाहते हैं तो पेंसिल के ऑप्शन पे क्लिक करके यहां से आप चेंज कर सकते हैं। उसके बाद यहां पे सबसे पहले सिलेक्ट करना है कि नेम प्रूफ में आपके पास कौन सा डॉक्यूमेंट है। तो जैसे इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए इस प्रकार से लिस्ट ओपन हो जाता है। तो आपके पास जो भी नेम प्रूफ में डॉक्यूमेंट होगा यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है नेक्स्ट, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे सबसे पहले अपॉइंटमेंट डेट को सिलेक्ट करना होगा। तो चलिए हम इस प्रकार से अपॉइंटमेंट डेट को सिलेक्ट करते हैं। उसके बाद जैसे आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे टाइम देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे जो भी जिस टाइम में आप फ्री हैं उस टाइम को यहाँ पे सबसे पहले सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जैसे आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे दिख जाता है नेक्स्ट, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है संबित, संबित के ऑप्शन पे क्लिक करना है। ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर से ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है। ऑनलाइन पचास रुपए का पेमेंट करना होगा। तो पेमेंट करने के लिए यहाँ पे दिख जाता है ऑनलाइन, ऑनलाइन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे दिख जाता है पे यू, इस वाले बॉक्स को टिक आउट करना है और यहाँ पे आपको पेमेंट करने का चार ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जिससे आप पेमेंट करना चाहते हैं यहाँ से आपको पेमेंट कर देना है। तो चलिए हम यूपीआई वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं और लास्ट में एक ऑप्शन दिख जाता है मेक पेमेंट, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहां से पचास रुपए का पेमेंट कर देना है। जैसे पेमेंट हो जाता है उसके बाद इस प्रकार से आधार एनरोलमेंट फॉर्म देखने के लिए मिल जाता है। तो इसे सबसे पहले जो कि प्रिंट आउट निकलवा लेना है और नेम प्रूफ में जो भी आपने डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट किए हैं उस डॉक्यूमेंट को भी आपको पिन अप कर लेना है। और जिस डेट में आपने अपॉइंटमेंट को बुक किए हैं जिस आधार सेवा केंद्र में, उसी डेट में आपको चले जाना है आधार सेवा केंद्र। और वहां पे आपको जाकर कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, नहीं आपको लाइन लगना है और नहीं आपको किसी भी प्रकार का कोई भी फॉर्म भरना है। जिस टाइम में आपने अपॉइंटमेंट बुक किए हैं उसी टाइम में उसी डेट में आपको चले जाना है। जैसे टाइम आपका आ जाता है उसी टाइम में जो है कि आपका सिर्फ बायोमेट्रिक लिया जाएगा और जो भी आप अपडेट कर रहे हैं वो चीज को अपडेट कर दिया जाएगा। और वहां पे आपको एक रुपया भी देने की जरूरत नहीं है। ऑनलाइन पेमेंट कर देते हैं अपॉइंटमेंट बुक करते समय, तो फिर आपको आधार सेंटर में एक रुपया भी देने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगा। तो इस प्रकार से आप बहुत ही आसान तरीका से आधार कार्ड में किसी भी प्रकार का करेक्शन कर सकते हैं। और अगर आप ऐसे डायरेक्ट आधार सेंटर चले जाते हैं तो सबसे पहले जो कि आपको ऑफलाइन एक फॉर्म को भरना पड़ेगा, लाइन में लगना पड़ सकता है। तो आपको ये सब परेशानी से जो है कि बहुत ही आसान तरीका से अपॉइंटमेंट बुक कर ले और अपॉइंटमेंट बुक कर ही के आधार कार्ड में करेक्शन कर ले।
अब इस पोर्टल पे आना है तो कैसे आना है, तो उसके लिए सबसे पहले जो है कि ब्राउजर को ओपन करना है और ब्राउजर में टाइप करना है UIDAI। उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक करना है। यहाँ पे लैंग्वेज को सिलेक्ट करना है। आधार कार्ड के ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है बुक एंड अपॉइंटमेंट, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे दो ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। अगर आप बड़ा सिटी से बिलोंग करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे सिटी का नाम को सिलेक्ट करना, इस, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। या फिर अगर आप छोटा सिटी से बिलोंग करते हैं या फिर ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो सेकेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद इस प्रकार से आप पेज पे चले आते हैं और यहीं से आप जो है कि आधार कार्ड में करेक्शन कर सकते हैं। मोबाइल नंबर लिंक रहे या न रहे उससे कोई भी मतलब नहीं है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आ गया होगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।